Hello everyone, circulatory system के टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए उसी में हम लोग पढ़ेंगे ह्यूमन heart. आज ह्यूमन heart के बारे में जानेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। ह्यूमन heart के बारे में वैसे भी सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में आप लोगों को टेंथ के अलावा इलेवेंथ में भी पढ़ना है, अगर आप बीएससी करते हैं तो उसमें भी पढ़ना रहेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का ह्यूमन heart. ह्यूमन heart के बारे में आज हम लोग जानेंगे। सबसे पहले तो जान लेते हैं कि ह्यूमन heart का स्ट्रक्चर क्या होता है। हमारा जो हार्ट होता है बिल्कुल फिस्ट की डिजाइन का होता है। फिस्ट यानी कि मुट्ठी, जैसे हमारी मुट्ठी होती है बिल्कुल इसका शेप भी वैसे ही होता है, ठीक है। और ये इसका लोकेशन कहाँ पे होता है? ये हमारे थोरेक्स रीजन में लंग्स के बीच में पाया जाता है। थोड़ा सा ये लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होता है। थोरेक्स रीजन में लंग्स के बीच में ये पाया जाता है। फिस्ट के डिजाइन का होता है। और इसके बाहर की जो सबसे बाहर की लेयर होती है, आउटर लेयर जिसे हम कहते हैं, वो होता है पेरिकार्डियम। तो हार्ट की जो सबसे बाहर की लेयर होती है उसे हम पेरिकार्डियम कहते हैं, ठीक है। और इसमें फोर चैम्बर्स पाए जाते हैं। फोर चैम्बर्स पाए जाते हैं। ऊपर के दोनों चैम्बर्स को कहते हैं एट्रिया या ऑरिकल्स। अपर टू चैम्बर्स को हम एट्रिया या ऑरिकल कहते हैं और नीचे के दोनों चैम्बर्स को वेंट्रिकल कहते हैं। तो सबसे पहले जान लीजिए कि हार्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक तो है ये वाला राइट पार्ट और दूसरा ये वाला है लेफ्ट पार्ट। इसे हम लिख लेते हैं। ये है राइट पार्ट हार्ट का और ये लेफ्ट रीजन है। तो ये जान लीजिए कि हार्ट के राइट वाले रीजन में, चाहे वो ऑरिकल हो या वेंट्रिकल हो, राइट वाले रीजन में हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो करता है। डीऑक्सीजनेटेड का मतलब है इम्प्योर ब्लड। इम्प्योर ब्लड का मतलब जिसमें ऑक्सीजन ना हो, कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट हो। तो हार्ट के राइट वाले पार्ट में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पाया जाता है और लेफ्ट वाले रीजन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड पाया जाता है। ऑक्सीजनेटेड मतलब कि प्योर ब्लड। प्योर ब्लड का मतलब क्या होता है? जिसमें ऑक्सीजन पाया जाए। तो ऑक्सीजनेटेड का मतलब है जिसमें ऑक्सीजन पाया जाए। तो हार्ट के राइट वाले रीजन में इम्प्योर ब्लड पाया जाता है और हार्ट के लेफ्ट वाले रीजन में प्योर ब्लड पाया जाता है। तो ये तो हो गए हार्ट के दो रीजन्स।
देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट में, the heart is thick walled pulsating organ. Heart की जो दीवारें होती हैं मोटी होती हैं, खासकर इसके नीचे वाला जो रीजन होता है इसकी दीवारें मोटी होती हैं, क्योंकि ये बहुत ही प्रेशर के साथ ब्लड को पंप करता है, ठीक है। और पल्सेटिंग ऑर्गन है। पल्सेटिंग ऑर्गन का मतलब ये हमेशा वर्क करता रहता है। आप जानते हैं हमारे बॉडी में कोई भी ऐसा ऑर्गन नहीं है जो रेस्ट ना करता हो, चाहे वो थोड़े से सेकंड के लिए ही क्यों ना हो, लेकिन जो हमारा हार्ट होता है ये कभी भी रेस्ट नहीं करता है, हमेशा ये ब्लड को पंप करता रहता है। तो ये पल्सेटिंग ऑर्गन है, यही एक ऐसा ऑर्गन है जो कभी रेस्ट करता ही नहीं है हमारे बॉडी में। तो पल्सेटिंग ऑर्गन है, थोरेक्स रीजन में ये सिचुएटेड है, लंग्स के बीच में, and the outer layer of heart is called pericardium, ठीक है। तो ये तो आउटर स्ट्रक्चर हो गया। अब देखिए चेम्बर्स हम लोग देख लेते हैं, हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं, four chambers. It consist of two atria. देखिए एट्रिया को ही ऑरिकल्स कहा जाता है। ऊपर के दोनों चैम्बर्स जो होते हैं एट्रिया होते हैं और नीचे के दोनों चैम्बर्स जो होते हैं वो वेंट्रिकल्स होते हैं। एट्रिया यानी कि ऑरिकल्स के बारे में जान लेते हैं। एंटीरियर चैम्बर्स होते हैं, ये ऊपर के दोनों चैम्बर्स होते हैं और दोनों एट्रिया या ऑरिकल्स के बीच में एक सेप्टम पाया जाता है। सेप्टम मतलब क्या होता है, दीवारें होती हैं। देखिए यहाँ पे ये दोनों ऊपर के ऑरिकल्स हैं, इनके बीच में जो वॉल पाया जाता है इसको कहा जाएगा इंटर ऑरिकुलर सेप्टम, यानी कि ऑरिकल्स के बीच में जो वॉल पाया जा रहा है इसको कहेंगे इंटर ऑरिकुलर सेप्टम। और ये काम क्या करता है, दोनों ऑरिकल्स के ब्लड को मिक्स होने से बचाता है, ठीक है, जिससे कि दोनों ऑरिकल्स के ब्लड आपस में मिक्स ना हो। अब देखिए ये राइट ऑरिकल है, ये लेफ्ट ऑरिकल है। राइट वाले ऑरिकल में क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, यानी कि इम्प्योर ब्लड आता है। कहां से आता है, देखिए यहाँ पे दो ब्लड वेसल हैं, एक का नाम है इंफीरियर वेना केवा और दूसरा है superior vena cava. Inferior vena cava क्या करता है, हमारे बॉडी के निचले वाले पोर्शन से, लोअर पोर्शन से जो इम्प्योर ब्लड होता है उसको लेकर के आता है। और सुपीरियर वेना केवा क्या करता है, हमारे बॉडी के अपर पोर्शन यानी कि ऊपरी वाले भाग से इम्प्योर ब्लड को लेकर के आता है कहाँ पे, राइट ऑरिकल में। तो वेना केवा से इम्प्योर ब्लड कहाँ आता है, हमारे राइट ऑरिकल में आता है। और राइट ऑरिकल से होते हुए वो इम्प्योर ब्लड कहाँ जाता है, राइट वेंट्रिकल में। तो चलिए जान लेते हैं थोड़ा सा वेंट्रिकल के बारे में भी।
वेंट्रिकल्स क्या है? It is the lower chamber of heart. हमारे हार्ट के जो दोनों नीचे के दोनों चैम्बर्स होते हैं उन्हें वेंट्रिकल्स कहा जाता है। Wall of ventricle is thick. Ventricles की दीवारें मोटी होती हैं। इसका एक बहुत बड़ा कारण है क्योंकि वेंट्रिकल्स क्या करता है, हमारे ब्लड को बहुत ही प्रेशर के साथ पंप करता है। कहाँ पे? अयोटा या पल्मोनरी आर्टरी में। तो वेंट्रिकल्स की दीवारें मोटी होती हैं क्योंकि ये बहुत ही प्रेशर के साथ ब्लड को पंप करता है। एंड is highly muscular, बहुत ही ज्यादा मसल से बना होता है। देखिए हमारा जो हार्ट होता है वो कार्डियक मसल्स का बना होता है। कार्डियक मसल जो होती हैं कभी रेस्ट नहीं करती हैं। फिगर में थोड़ा सा देख लेते हैं वेंट्रिकल्स को। देखिए ये राइट वेंट्रिकल है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। राइट वेंट्रिकल में क्या होता है? इम्प्योर ब्लड होता है। लेफ्ट वेंट्रिकल में क्या होता है? प्योर ब्लड होता है। अब देखिए क्या होता है कि राइट वेंट्रिकल से जो इम्प्योर ब्लड होता है वो कहाँ जाता है? वो जाता है पल्मोनरी आर्टरी से। ये देखिए यहाँ पे बना है, पल्मोनरी आर्टरी से होते हुए कहाँ जाता है? हमारे लंग्स में जाता है। लंग्स में इम्प्योर ब्लड क्यों जाता है? प्योर होने के लिए, प्योरिफिकेशन के लिए। और जबकि लेफ्ट वेंट्रिकल से जो प्योर ब्लड होता है वो जाता है कहाँ पे? हमारे बॉडी के ऑर्गन्स में। लेफ्ट वेंट्रिकल से प्योर ब्लड अयोटा से होते हुए हमारे बॉडी में चला जाता है। तो ये दोनों का फंक्शन यहाँ पे है पूरा। ये देखिए यहाँ पे ये superior vena cava, inferior vena cava, ये पूरा राइट एट्रियम, ये left atrium, left sorry right ventricle. इन दोनों के बीच में जो वॉल है इसे सेप्टम कहा जाता है। ये अयोटा है, अयोटा से क्या होता है? जो प्योर ब्लड होता है हमारे बॉडी में चला जाता है। लेफ्ट आर्ट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल। तो ये सभी पूरा हार्ट का स्ट्रक्चर है। चेम्बर्स अभी हम पढ़ रहे थे ऑरिकल्स एंड वेंट्रिकल्स का। अब इसके बाद दो वॉल्स की बात कर लेते हैं। ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स के बीच में दो वॉल्व पाए जाते हैं। पहला होता है बाइकस्पिड वॉल्व, दूसरा होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व। बाइकस्पिड वॉल्व कहाँ पे होता है? लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। ये देखिए यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व कहाँ होता है? देखिए ये यहाँ पे वॉल्व बना हुआ है। ये वॉल्व कहाँ है? राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है। इसी तरह लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में भी एक वॉल्व पाया जाता है, जिसे हम कहते हैं बाइकस्पिड वॉल्व। और इन वॉल्व का बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है। क्या फंक्शन होता है कि ये वॉल्व क्या करते हैं? ब्लड को उल्टा बहने से रोकते हैं। जैसे मान लीजिए सपोज वेंट्रिकल, दोनों वेंट्रिकल्स में ब्लड आ गया, अब क्या होगा, यही ब्लड वापस उल्टा ऑरिकल्स में ना जाए, इसलिए यहाँ पे ये वॉल्व्स होते हैं। ऑरिकल से जब ब्लड वेंट्रिकल में आ जाता है तो ये वॉल्व्स क्या होते हैं, बंद हो जाते हैं, जिससे ब्लड उल्टा नहीं बह पाता है। तो क्या होता है, ये वॉल्व्स क्या करते हैं, ब्लड को उल्टा बहने से रोकते हैं। तो लिख सकते हैं function, the valves prevent the backflow of blood. तो ये थोड़ा सा आज हम लोगों ने स्ट्रक्चर जाना। इसके आगे वाले वीडियो में लोग में, वीडियो में हम लोग और भी इसके स्ट्रक्चर जानेंगे, इसमें और भी वॉल्व्स पाए जाते हैं और इसका पूरा मैकेनिज्म पढ़ेंगे कि कहाँ से ब्लड किसमें जाता है, क्या प्रोसेस होता है। ह्यूमन हार्ट बहुत ही लेंदी ये टॉपिक है, तो बाकी के जो पोर्शंस हैं वो हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर।